जिनका वीडियो नहीं चल रहा है लिंक पे किलिक करिए तुरंट चलने लगेगा देखो बच्चा कलास शुरू हो गई बाबु जिनका वीडियो नहीं चल रहा है जो बेट कर रहे थे वो लोग दी गए लिंक पे किलिक करें तुरंट चलने लगेगा लाइब जो चल रहा है न उसके आप अगर देख पा रहे हो तो कमेंट बाक्स में मैं लिंक दे दे रहा हूं रिफ्रेस हो जाएगा सामने राज बेटा तुम्हें सामन सरे न हम जेट बना देंगे हूं समझ रहा हो ना यह तों पडाई कर लो पडाई कर लो बतचा पडाई कर लो बाबु चलो ठीक है no problem okay तो ठीका बच्चे good evening तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बड़ा ही खास चीज है जो पढ़ेंगे वो क्या है बच्चा? बाबु वो हम लोग पढ़ेंगे आज गुडनखंड परमिये क्या पढ़ेंगे? गुडनखंड परमिये बहुत ही ध्यान से देखो और प्यार से देखो ठीक है? चलो आप लोग सभी ये बताओ क्या आपने भागफल परमिये पढ़ा है कि नहीं? भागफल परमिये पढ़ा है कि नहीं? पढ़ा है न? क्यों बच्चा पढ़े हो कि नहीं? सभी पढ़े होगे भागफल परमिये देखो भाईया आप लोग क्लास को लाइक करो बाबु ऐसे मज़ा नहीं आती है कोई याद रखना तुरन सब्सक्राइब करो विल्कुल फ्री और कमेंट करो हमसे बात चीत करो मजे लो आगे पढ़ो चलो तो आज हम लोग पढ़ेंगे बुड़नखंड परमी है इसको पढ़ना बहुत ही जरूरी है नहीं तो आप जो 2.4 का लिए हो बोलो हां एंसी आर्टी जो भी बच्चे बुक लिए ना बच्चा वो खोलने पेज नंबर 48 पेज नंबर 48 खोल लीजिए सबी बच्चे पेज नंबर 48 एंसी आर्टी बुकों में ठीक है वहां पर देखो गुडनखंड परमीय की हेडिंग पड़ी है और यह क्या है मैं लिख देता हूँ कहरा कि यदी आव पी आफ यक्स घात यन इस ग्रेटर देन और इक्वल वन वाला एक बहुपद हो एक हो यह है गुडनखंड परमीय ठीक है लिखो इसे या समझो मतलब यह एक परमीय है जो कि आपके लिए मोश्ट इंपॉर्टेंट है राहु ले आदो जी गुडनिंग बर चपड़ाई कर लो बाबू ठीक है और एक कोई वास्तविक संख्या होतो और और एक कोई वास्तविक संख्या का मतलब रियल नमबर हो तो क्या होता है वो मैं दिखा रहा हूँ ठीक है देखो ध्यान से कोई वास्तविक संख्या हो तो तो यहां से समझो अगर यह ऐसी कंडिशन होती तो इसमें दो मतलब फर्मूले बनते हैं वो आपको याद करना है समझ के चलना है तो पहला X-A P of X का एक गुड़नखंड होता है P of X का एक गुड़नखंड होता है तो को मैं हटता हूँ इसका स्क्रिंसाट कर लेना ठीक है लेको बच्चा यह समझने वाला पॉइंट है अभी मैं इसको समझाओंगा जब कोईस्चन करवाओंगा कोईस्चन करवाओंगा तो इसको करवाओंगा ठीक है रूबी देवेदी कुछ समझ में आ रहा है तुम्हें की नहीं आ रहा है न आगे लिखो यदि P of A इक्वल जीरो हो लिखो और यहां लिखो दूसरा सिकन्ड लिखो यह पहला कंडिसन है कि यदि X minus A P of X का एक गुडणखंड होता है गुडणखंड होता है तो क्या होता बच्चा P of A इक्वल क्या होता है जीरो होता है यह इसका फ़िश्ट कंडिसन है ठीक है दूसरा लिखो यदि P of A इक्वल जीरो यह होता है हो तो यदि P of देखो इसमें दो कंडिसन बनती है बच्चा गुडणखंड परमिये में कह रहा है कि यदि P of A घाद N इस greater than or equal वाला बहुपद हो मतलब कहने का यह है कि जो बहुपद हो वो एक घाद का हो एक घाद से जो है बहुपद का जो मान है एक घाद से बढ़ा ना हो मतलब एक घाद हो यह आफिर एक घाद के बराबर हो यहनि दो एक घाद बहुपद ना हो ठीक है ऐसा अभी जब कुश्चन लिखूंगा तो सब क्लियर हो जाएगा question लिखूंगा तो सब clear हो जाएगा ठीक है एकदम clear हो जाएगा don't worry चलो इसको लिख लो बस लिख लो अभी इसका काम लगेगा अगर ये 0 हो तो x-a x-a p of x का एक गुड़न खंड होगा p of x का एक गुड़न खंड होगा देखो मैं अब समझा रहा हूँ तुम्हें समझो ये तो वैसे कह रहा है कि यदि फलाने फलाने के बाफ है तो उनके बिटवा होगे दूसरा ये फलाने फलाने बिटवा है तो उनके बाफ होगे यह तुम्हें कम समझ में आयोगा, ऐसे समझ लो, कि जैसे माल लो हमारे पिता जी है, हम है, तो यह पहला यह कहना चाहता है, कि एक्स माइनस एप आफ एक्स का यह गुड़नखंड होता है, यानि हम जो है अपने पिता जी के लड़के हैं, ठीक है, दूसरे में क्या कह रहा है कि हम अपने पिता जी के लड़के हैं, यह दी हमारे पिता जी हमारे पिता हैं, यह तुम्हें कम समझ में आएगा थोड़ा सा, आप कोईश्चन करवाएंगे तो समझोगे अच्छे से, इसका स्क्रीन साट ले लो, ठीक है, समझ लो इसको, चलो, यह दो कंडिशन होती है, ठीक है, यह क्या होता है, यह दो कंडिशन होती है, अब इसका प्रूफ करना है, ठीक है, अब इसको प्रूफ भी करना है न, आई पर्मिये है तो यह जरूर ही है करना, प्रूफ को देखो, आपने सेसफल पर मिये पढ़ा था रिमाइंडर थोरम में P of X equal X minus A into Q of X पढ़ा था ना और into R of X बोलो पढ़ा था कि नहीं बच्चा अरे ऐसे समझ लो भाई कि भाज ये बराबर ये क्या था भाज जग गुड़े भागफल था सेसफल ये होता है अगर ये होता है तो फिर problem क्या है क्या समस्या है अगर ये होता है तो तुम्हें काम करो हमें पता है कि हमें क्या करना है गुड़नखंड पर मिये करना है और गुड़नखंड पर मिये में क्या होता R of X 0 होता है सेसफल की नहीं कैसे देखो समझो समझो बेटा यहां समझो जैसे अगर हम 35 अगर 35 को हम 7 से भाग करते हैं तो बोलो 0 आता है कि नहीं 3 पल 0 आया ना 3 पल 0 आया ना तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं 35 बराबर 7 गुड़े 5 बोलो लिख सकते हैं कि नहीं यहाँ पर पलस 0 लिखना जरूरी नहीं है पलस 0 लिखना जरूरी नहीं है तो अगर हम गुड़नखंड परमिय पढ़तेंगे तो उसमें यह आर जो है हमेसा 0 होगा तो हमें इस 0 से कोई मतलब नहीं है हमें इस सुनने से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ इतने से ही मतलब है तो बच्चा अगर इतने से मतलब है तो ये आपका हो जाएगा 0 ठीक है, R-A-F-X क्या हो जाएगा बेटा ये 0 हो जाएगा आप लोग कलास को लाइक करो भाई मैं देख पा रहा हूँ, ऐसे मज़ा नहीं आ रही है जान लो, फिर मैं पढ़ाऊंगा नहीं कलास को आप सभी बच्चे लाइक करो बीना देर करें, बीना कुछ कहें ऐसे अच्छा नहीं लग रहा है चलो लाइक और सेयर तुरंट अपने दोस्तों को सेयर कर दो सभी तुरंट भाई देर ना करो बाबू ऐसे मज़ा नहीं आ रही पिल्कुल एकदम दिल से निकलने वाली बाते बोल रहा हूँ चलो फटा-फट कर दो तो जब ये जीरो हो जाएगा तो आपका ये खतम हो जाएगा इससे कोई मतलब है नहीं तो आपका क्या बनेगा ये आपका मेन फार्मूला बन रहा है ये आपका गुड़नखंड परमिये यही है फैक्टर थेरम लेकिन इसको ऐसे अपलाई नहीं करना है इसको ऐसे अपलाई नहीं करना थोड़ा तड़का पड़का लगाते हैं अच्छा बनता है न वैसे ही इसको थोड़ा सा भी और maintenance करना है कैसे इसका screenshot ले लो screenshot ले लो मैं सामने से हट गया हूँ हो गया चलो तो अब इसको मिटाते हैं अब जब हम question करने लगेंगे तब आपको एकदम दिमाग में समझ में आ जाएगा जब तक question ना करोगे ना समझ में आएगा ठीक है मीरा बर्मा जी कुछ समझ में आ रहा है मीरा बर्मा अखिलेस सोनाली तुम तो किवल बात करने में लगी हो और आदित्यासरमा तुम्हारे तो धगवानी वालिक है पड़ लो पड़ने का टाइम है ऐसा नहीं कि कोई नहीं देख रहा तुम्हारे या गभ सभ में सब देख रहा हूं, जो तुम कर रहे हो, सब देख रहा हूं, अभी तुम्हारा भीएफ बनाते हैं, रुको, रुको, एक सेख नालायक हैं, देखो ये पढ़ने आएं, पता नहीं लड़के हैं कि लड़की हैं, क्या हैं, लेकिन इनको पढ़ाइस कोई मतलब भी नहीं, बलग कर और प्रूब कीजिये, एक समाइनस ब्य tगर ंपाइस स्कुर प्लस एक समाइनस गंदो हैं, बल्च आप क्लियर हो जाएगा, देखो पैटा अब क्लियर हो जाएगा, अब य कह आपाइस स्कुर्य पनलायक हैं, चल सही हो थिक है क्या करना है चिद्ध करना है कि X-1 दिए गया बहुपद X-2 का एक गुडन खंड है मतलब कीजिए X-1 is a factor of polynomial X-2 चल यह देखिए इसमें हम लोग factor theorem अपलाई करेंगे कैसे करते हैं वो देखो द्यान से चलो समझो यहां से बच्चा जैसे जैसे आप reminder theorem करें हो reminder theorem जैसे करें हो बिटा एकदम वह ऐसे होगा same to same वह ऐसे ही होगा ठीक है तनु हजारे जी गुड इबनिंग संदीप गुड इबनिंग बच्चा गुड इबनिंग बिटा सचीन जी गुड इबनिंग अंकित बर्मा अंकित बर्मा exercise 2.4 exercise 2.4 question number second चलो अभी second शुरू नहीं कर रहा हूँ अभी मैं उसका केवल trial कर वा रहा हूँ देखो बच्चा अभी तक आप लोगों ने क्या पढ़ा है अभी तक आप लोगों ने पढ़ा था जब गुडण खंड पर्मिये में कि जो गुडण खंड है उससे सुन्यक निकाल लेंगे सुन्य निकाल करके वो मान रख देते हैं अगर ये सुन्य हो जाता है तो इसका गुड़नखंड है अन्यथा नहीं है जैसे एक छोटा सा एक्जामपल देख लो बेटा अगर मैं बोलूं कि संख्या बारा संख्या बारा है तो क्या तीन इसका गुड़नखंड है या नहीं है सबी बच्चे बताओ संख्या बारा का जो गुड़नखंड है वो तीन है या नहीं है यास या नो बोलो इंडियन गेमर बच्चा आ रहा समझ में मनो सिंग सेतन यादो संक्या 12 का गुड़नखंड 3 है कैसे जानेंगे देखो बेटा इसको भाग करेंगे इसको भाग करेंगे तीन चोंग 12 यह घटाने पर सुनना आ गया न यानि सेसपल 0 आ गया मतलब क्या है इसका गुड़नखंड है लेकिन एक सिकंड के लिए सोचो कि अगर मैं तुमसे बोलता कि बेटा यह बताओ कलूलाल कि फलाने जो है न चचा इनका गुड़नखंड साथ है क्या कि बोलो है कि नहीं मम्ता समझ में आ रहा है कुनाल यादो आ रहा कुछ समझ में हिमान्सू प्रतिमाविस कर्मा मुकेस एक यह तुमें भी समझ में आ रहा है तो देखो साथ से जब भाग करोगे चच्चा को तो यह संतुष्ट नहीं होने वाले है तो यहां रहा है अजया है तो समझ में आ रहा है न समझ में आरा चलो चलो यहाँ पर समझो अब तुम समझो बेटा अब इसमें हम जो दिया गया हमारा फैक्टर है इसको क्या करते हैं सुनने के बराबर करते हैं जहां से यह अक्स का मान निकालते हैं अब यही मान ला करके इसमें रखेंगे इसको मान लेते हैं ठीक है माना P of X बराबर ये जो भी आपका दिया है polynomial उसको P of X के बराबर मान लोगे बच्चा बस अब X का मान 1 रखना है यहां से आया है रख लो अगर 0 हो जाएगा तो है नहीं होगा तो नहीं है नेचे दिख रहा है अब इसके बाद देखो यहां पर नहीं जगा है यहां पर तो मैं यहां कर दूँगा यह 1 का स्क्वाइर 1 ही हो जाएगा बिटा और यह 1 का 1 ही रहेगा माइनस का 2 यह प्लस प्लस अब जूड जाएंगे तो 2 माइनस 2 बराबर के आएगे 0 कितना आगे 0 अब क्या कह सकते हो अब तुम कह सकते हो यह 0 आ रहा है अब नीचे लिख सकते हो यहां पर नीचे लिख लो तो कि सेसफल सेसफल सुनने आ रहा है अताहा direct equals 2 का एक गुड़न खंड है लिख लो तो कि सेसफल सुनने आ रहा है अताH एकस मेद गुड़न खंड है कि सेसेसफल सेसफल सुनने आ रहा है समझ मेद विटा कि नहीस मेद रहा है बोल, जारो, वुक्राइब क्र सरे हैं, यह आपके है करना देदा है है? यह यह नहीं करना देदा सि λέद कंगा से जिर जा देखो, अगर सिस्टम से समझ से चलो गए तो बहतर होगा. नहीं सम्झें Scout एंप्र कुछ नहीं समझ्चि耶 किताब खोल लो पेज नंबर 48 का हो गया पर मिय जो था exercise 2.4 question number second पे आजाओ exercise 2.4 question number second इसमें से कौन-कौन किताब नहीं लिया बताओ एक गदय किताब लिया की नहीं किसको बोल रहा हूँ पता है मुझे मालूम है जो नहीं लिया है देखो मेरे बात को बुरा नहीं मानना गदय है तो मैं मजाग में बोलता हूँ जो नहीं पढ़ता हूँ गदहा है न तो भईया गदहा ना बनो किताब लेकी आओ समझ रहा हूँ न किताब लेकी आओ तभी पढ़पाओगे ऐसे नहीं पढ़पाओगे चलो, किताब खोलते हैं कोईश्चन नमबर सिकेंड कोईश्चन नमबर सिकेंड क्या कह रहा है फस्ट कोईश्चन तो तुम लोग करे लिए हो देख रहा है, क्या हो रहा है अब, कुछाउर होने वाला है तुकेंड में कह रहा है गुड़नखंड परमिये लागू करके बताइए कि निमलिखित स्थितिओं में से परते किस्थिती में जी average पि-आफ यक्स का इक गुड़नखंड है या नहीं है G of X P of X का एक गुड़नखंड है या नहीं है ये बताना है चलो बिटा, question लिखो पहला first part लिखो यहाँ पर यहाँ पर G of X और P of X दो दिये हैं इनमें हमें गुड़नखंड पर में ये लागू करके दिखाना है 2X का cube ये लिखा है P of X बराबर 2X का cube अब प्लस X का square माइनस 2X माइनस 1 और G of X भी दिया है बचवा G of X दिया बेटा X प्लस 1 क्या दिया है? X प्लस 1 ये आपका दिया गया है ठीक है? इसमें क्या करना है हमें? इसमें क्या करना है? हमें इसमें गुडणखंड परमिये को अपलाई करना है हेक्टर थोरम को अपलाई करके बताना है कि क्या G of X is a factor of polynomial P of X? ये है की नहीं है? पैसी सीदी सी बात है इन चर्चा को 0 के बराबर कर लो यहां से X कमान निकाल लो मानला के इसमें ठूस दो बस अगर 0 आ गए तो हैं नहीं आ गए तो नहीं है समझ रहे हो ना? जैसे तुम पढ़ाई करे हो तो पास हो गए यहनी पास हो गए तुम पढ़े थे फेल हो गए तुम नहीं पढ़े थे लोग Gur यही तो समझते हैं ना? चलो देखो तुबास यादो बेटा पढ़ लो पढ़ लो नहीं तुमको थो हम यहां से उठा एक फाइंग देंगे बाहर निखल जाओ गया पढ़ लो पढ़ लो चलो अब क्या करेंगे यह हो गया ठीक है सीधी सी बात है कुछ नहीं करना जादा उपर लिखो एक लाइन लिख लो पहला दिया गया माना माना पहलान से गया है सब माना गया लिखो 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 यहां पर ल एक्स प्लस वन का तुन्यक माइनस वन है देखो यह सुननक कैसे निकालते हैं मैं बहुत पहले बताया हूं यह भी तरीका है आप कर लोगे इसमें कोई दिक्कत नहीं है ठिक है एथा पाइबस अगैसरे निकालते हैं इधर साइड में देख लो एक्स प्लस वण को जी रो के बराबर करते हैं तो एक्स कमान रख दोगे बस फटा फट लाके इसी में रख दो ठीक है तो P of X equal देखो दिया है न 2X का स्क्वाइर 2X का स्क्वाइर प्लस X का स्क्वाइर बाइ का एको लीप पोथ रहे हैं यह दिया है न इसमें X का मन हर जगा क्या रखोगे 1 रखोगे जो उसमें आया है minus 1 तो यह रख दो हर जगा minus 1 रख दो चलो यह हो जाएगा 2 और यह हो जाएगा 1 और यह हो जाएगा minus minus प्लस और यह हो जाएगा 1 तो बच्चा यह बताओ जीरो आएगा की नहीं आएगा यह जीरो आएगा की ना आएगा मुझे तो नहीं लग रहा आएगा यार दो दो चार एक पांच क्यों भाई कहां से मिस्टेक मार रहा है question तो सही है ना 2x का square है plus x का यह cube है ठीक है square है minus 2x है minus 1 है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है मुझे तो नहीं लग रहा है होगा 2 गुंडे cube है हाँ हाँ यह cube है या कुछ भी है यहाँ पर कोई मतलब नहीं है 1 है न वो हाँ हाँ ठीक है यह cube है हाँ ठीक है बेटा ओके ओके यह cube है तो यह cube है तो यह minus में हो जाएगा चाच्चा यह minus हो जाएगे ठीक है कोई दिक्कत नहीं है no problem सब्लस माइनस सब खतम हो जाएगे 0 आएगा सब्स हो गया हो गया हो गया जाप हो गया अब क्या करें अब क्या लिखो दूँर्म की सेथ्पल 0 आ रहा है एक्स प्लस वन एक्स प्लस वन डिये गए बाव़ुपद दिये गए बहुपद 2x3 इसको लिखना है 2x3 प्लस x का स्क्वाइर माइनस 2x माइनस 1 का एक गुड़न खंड है जो बोल रहा हूँ उसको लिख लेना बच्चा आगर अच्छे से पढ़ना है तो नहीं लिखोगे तो मज़ा नहीं आएगी फिर कुष्टन उतना अच्छा नहीं माना जाएगा समझ रहे हो ना भाई सब कुछ तो कर लिए हो तुम जैसे मैं एक एक जामपल बताता हूँ ना जैसे तुम दाल चावल बना लिए हो तुमको खाना है यह हाँ दाल पकाए हो सब कुछ करे हो थोड़ा फ्राई कर लो और मस्त लगेगा तो बस वैसे इसमें है कुष्टन तो तुम हलाई करे हो काम तो करे हो महनत करे हो नीचे एक लाइन लिख लो थोड़ा दाल फ्राईक तरह काम करेगा तो नीचे लिख लेना चुकिछ सेसपल जीरू आ रहा है आता हां एकस प्लस वन एकस प्लस वन दिये गए बहुपद है यह बहुपद लिएना पूरा का एक गुड़न खंड ह बस हो गया चलो यूके गेम मर तुमको मैं क्या को पढ़ लो पढ़ लो भाई नहीं ब्लक करो इनको यार कि लग करो ब्लक करो चलो चलो स्क्रीन सार्ट हो गया चलो चलो थे अगला सिके इंड पर चलता हूं अच्छा एक बात बताओ, इसमें से कितने बच्चे किताब लिए है क्या आपके पास NCRT बुक है बेटा NCRT बुक है आपके पास देखो बुक है तो बुक से खुद मेहनत करो घर पे ऐसे मज़ा नहीं आ रही लड़का लोग को पढ़ना नहीं है इसको पढ़ना कहा है इसको पढ़ना मज़ा कहा आता है देखो बीटा, सीकेंट पार्ट देखो इसका सीकेंट पार्ट क्या कहता है P of X equal देखो P of X equal X का Q plus 3 X का Square X का Q plus 3 X का क्या है यह Square है Okay यह Square है Plus Sमझो समझो मेनत से समझो दिल से और क्या है 3 X plus 1 ठीक है यह है इसमें कह रहा कि जी आफ एक्स जो है एक्स प्लस टू है क्या है बेटा एक्स प्लस टू है ये दिया है ठीक है कह रहा क्या ये इसका गुड़नखंड है या नहीं है सबी बच्चे मुझे बताओ ये इसका गुड़नखंड है या नहीं है जल्दी बोलो बिल्कुल भी देर ना करो, ऐसे मजा नहीं आ रही यार, बिल्कुल भी मजा नहीं आ रही, चल बता, बता, जल्दी बता, क्या X plus 2 इस पूरे पफुपद का गुड़नखंड है, गुड़नखंड परमिय लगा के बताना है, परतीक टेक्निकल बेटा, तुम मेरी नजर में हो, मिश्टर परतीक, तुम्हारे जैसे नालायक लॉंडे मैंने नहीं देखिया हाथ तक, हाथ तुम दिख कराया हो मुझे, चलो, यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर क्या लिखोगे, जो मैंने पहले लाइन में लिखा था, वैसे ही कुछ लिखना है, लिख लो, हाले यहाँ पर लिख लो, एक्स प्लस टू का सुन्यक माइनस टू है, अब सुन्यक माइनस टू कैसे है, वो तुम्हें पता है, मैं बहुत बार बताया हूँ, तुम कर भी लोगे, कर लोगे ना बच्चा, देखो यहाँ पर समझो, अब क्या करेंगे, हम प्याफ यक्स जो भी दिया है, इसी में ला करके सारा मान रख देंगे, बस हो गया हमारा काम खत्म, देखो यही तो दिया था, ठीक है, ओके, तो प्याफ यह माइनस टू, इक्वल यह माइनस टू का क्यूब, अगर यह जीरो हो जाएगा तो सही है, जीरो नहीं होगा, तो नहीं सही है, बस हो गया, दो दूना चार दूना आठ, माइनस आएगा, और यह दो दूना चार, चार तिया ही बारा, और यह तीन दूना चार, पर प्लस वन, देखो बेटा माइनस माइनस जुड़ेगा तो माइनस माइनस जुड़ेगा तो 8 शा कितना हो जाएगा 14 हो जाएगा माइनस कितना हो जाएगा 14 8 और 6 कहां गया ये और ये 12 एक हो जाएगा 13 क्यों भाईया ये तो नहीं ये लग रहा है माइनस वन आ रहा है न कि देशपल तो जीरो नहीं आ रहा वच्चा देखो तो का कह रहा है यह 2.4 का कुईस्टन नंबर सिकेंड का सिकेंड पार्ट देखो यह नहीं होगा आप लोग उत्तरमाला भी मिला लो साथ साथ में उत्तरमाला बहुत बच्चे मिलाते हैं यूपी बोर्ड वाले हमारे नही सिकेंड थार्ड और फोर नहीं है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अखिलेश कुमारी समझ में आ रहा है प्रियंका सिंग स्वाती जैप्रकास पटेल एम एलेस लकी रवी संकर हीना रूबी हमने कुछ गलत नहीं किया तुम लोग नलायक हो एकदम सच्ची बता रहा हूं मतलब मैंने पूरा हाल भी कर रहा है कुछ गलत कर दिया पूरा तो हल कर रहा हूं चलो हो गया कोई दिक्कत नहीं है नीचे हो गया complete आप नीचे लिखो चूकि सेसफल 0 नहीं आ रहा है अताहा आता x plus 2 दिये गये बहुपद ये बहुपद लेख लेना पूरा का एक गुड़न खंड नहीं है एक गुड़न खंड नहीं है ठीक है? ओके गुड़ निभाय आदो समझ में आ रहा है आ रहा समझ में बनिश्टर गेमिंग आ रहा बिटा तुम्हें भी रमेश गुर्जर ठीक है चलो तो ये हो गया बिटा आपका सिकेंड पार्ट भी हो गया अब मुझे एक बात बताओ इसमें का थार्ड पार्ट कौन-कौन कर लेगा देखते हैं कौन-कौन हमारे बहादुर से रहे और कौन-कौन लोमड़ी है लोमड़ीया तो ये सब है जो चैटिंग वेटिंग कर रहे ही छुपपए-चुपए नेब-जेब लगाई हैं वही रोमड़ी है जो बहादूर से रहे न वो पढ़ रहें सिर्फ पढ़ रहें, वो चिटिक पिटिक नहीं कर रहें थार्ड पार्ट देखो थार्ड पार्ट देखो वेटा, क्या कहता है P of X equal X का Q minus 4X का स्क्वार और plus X plus 6 यह दिया है इसका जो g of x यहनी जो factor कह रहा है वो x minus 3 है क्या है? x minus 3 है तो यह बताओ बच्चा क्या यह इसका गुडनखंड है या नहीं है सभी बच्चे बताओ 2.4 का question number second का part number third है दूसरा नहीं था तीसरा हा राकेश सिंग कर लोगे? कनया कुमार question number third का गुडनफल जिला आएगा जिला नहीं आएगा नलायक जीरो आएगा ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड कम से कम कोशिस तो किया अरे यह खचरों को तो देखो जो चैटिंग करने में लगे हैं हम अच्छा इक बात बताओ भाई साहब मैं पढ़ा तो अच्छे से रहा हूं न पूरा दिल से पढ़ा रहा हूं रुमाल निचोड निचोड के मिठा रहा हूं और तुम कलास को लाइक काया नहीं कर रहा हूं बच्चा कलास को लाइक करो न यार तुरंद ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार ठीक है बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रही जानलो मेरा आत्मा नहीं कह रही कि मैं पढ़ा हूं आग देखो आपकी भी थोड़ी सी responsibility है, आप भी अपना responsibility मतलब जिम्मेदारी समझो, हम पढ़ाएंगे फ्री पढ़ाएंगे, आपको हजार दो चार हजार पेमिंट नहीं करना है, लेकिन फ्री का मतलब ये थोड़ी कि तुम एकदम फ्री हो जाओ, ना कलास को share करो, ना like करो, कु ये WhatsApp गुरूप बनाये होगे, चार छठी, गेम ओम का जो भी, कोई भी गुरूप हो, सब में बेज दो, आखिर उसमें जुड़ी तो किसी की आत्मा ही होगी ना, बढ़ लेगा, बढ़ेगा तो अच्छा होगा, देश बदलेगा, समाज बदलेगा, तो तुमारा भी दुक तुरंद, देर ना करो, फटाफट सो के ऊपर लाइक हो जाना चाहिए, तुरंद, यूके गेमर बेटर तुम पांच मिनट आराम कर लो, पांच मिनट आराम कर लो तुम अब, मुझे पता है कौन कौन नहीं करा है, अभी इसमें से जो नहीं करा ना, मुझे सब मालूम है, स साल दी हो देऊ ना करो देखो यार like करना है न करना ऊपर जो अंगउना का निशान है उसको दबाना है ऐसे नीचे वाला नहीं दबाना है उपर वाला दबना है अगर पड़ नहीं चाहते हो ता बाकी तुम कुछ भी करो मुझे कोई पर creds हा हा चलो है أ तीसरा कुश्चन क्या कह रहा है अभी हो गए कर दिये चलो थार्ड कुश्चन पर चलते हैं बिटा देखो थार्ड कुश्चन क्या कह रहा है यहां पर समझो third question कह रहा है कि K का मान ग्याद कीजिए हिम लिखित इस्थितियों में से प्रतेक इस्थिति में X-1 P आप X का एक गुड़नखंड हो question थोड़ा गुमारा बेटा दिमाग दिमाग थोड़ा संकार आई है question देखो समझो question समझो सभी question नमबर third question एक बार मैं फिर से पढ़ दूँगा किताब तो तुम लिये होना मैं headline नहीं लिखोंगा बड़ी वाली इसमें जो P आफ यक्स दिया है बाबू वो कुछ ऐसा है यक्स का square plus x plus k ये आपका दिया है इसमें question में कह रहा था उपर की परतेक स्थिती में x minus 1 जो है इसका गुड़नखंड है क्या है x minus 1 is a factor of this equation okay समझ रहो ना सचीन चाओधरी को एकदम से बलाग कर दो इनके जैसे नालायकों की बिल्कुछ जरूरत नहीं है इनको लात मार्ग भगाओ यहां से इनके लिए यही लेंगवज ठीक है ऐसे लोगों को क्या करोगे तुम सुधार नहीं सबते हो चलो देखो समझो तो यह क्या है एक बहुपद है यह इसका गुड़नखंड है यह कह रहा है इसको सिद्ध करो question एक बार फिर से पढ़ देता हूँ जो बच्चे NCRT बुक लिए हैं वो देख लें question कह रहा है के का मान ग्याद कीजिए जबकि निम्नलिखित इस्थितियों में से परतेक इस्थिति में निम्नलिखित इस्थितियों में से परतेक इस्थिति में x-1 x-1 P If X का एक गुड़नखंड हो P If X का एक गुड़नखंड हो तो बेटा जो P If Yaks दिया है वो यही है यानि हमें क्या करना है इसका गुड़नखंड मान करके K का मान निकालना है बढ़ि सिदि सी बात है लिखो चलो लिखो गुड़नखंड है न? तो हल लिखो यहां पर लिखो यदि X-1 P of X का एक गुड़नखंड है एक गुड़नखंड है तो तो क्या X equal 1 रखने पर X equal 1 रखने पर क्या आएगा? Final message पर 0 आएगा है ना? रखने पर सूनने आएगा यह इसकी condition है इसको लिख लेना अच्छा लगेगा यह दि X-1 is a factor of polynomial P of X then when we put the value of X in this polynomial we find 0 देखो इंगलीज थोड़ा थोड़ा बन रही ना? बनेगी तेडा मेडा बोलो कैसे भी बोलो बोलो चलो तो चलो रखके देख लेते हैं परियंका सिंग समझ में आ रहा कुछ आकास कुमार पिकास भिंड निभा चलो देखो तो यक्स कमान रखलो बेटा इसमें ला करके चलो जल तो उपर लिखी दिया हूँ ठीक है यह पी आफ यक्स मैं एक बार फिर से उतार लेता हूँ पूरे इज्जत के साथ और जब हम इसमें लाके मान रखेंगे वन तो यह 0 के बराबर हो जाएगा एटोमेटिक तो पी आफ यक्स नहीं माइनस वन रख जाएगा जहां पर यक्स है वहाँ वन और यह क्या है बच्चा कह रहा है कि जब यह मान रखो गे तुम वहन तो यह 0 के बराबर हो जाएगा तो ठीक है यह 0 के बराबर हो जाएगा तो हम इसे आगे भी बराबर कर सकते हैं 0 के इधर भी चलो यह वन हो गया प्लस 1 प्लस के इक्वल जीरू च्या इधर करलो चाहिए उदर मतलब हो ही हुगा जीरो के बडाबर हो जाएगा यह के का स्ट है गदिश न हुआ इतना ढेगा मनोज कवर न के जीरो सह खिरिए यह को दिया का प्लतों एक के आप ठीक है ठीक है ओके गुड बेरी गुड चलो बटा अब जो भी नाम लेके किसी भी लड़की का कमेंट करेगा मैं उसे पर्मनेंट बलाग कर दूँगा मैं खुद करूँगा अब किसी से नहीं करवाऊंगा जो भी किसी का नाम ले करके परेसान कर रहा है उसे तुरंद बलाक करो बे अगर तुम लोग नहीं बलाक करो यूँ तुम लोग को भगा दूँगा इसको बोल रहा हूं तुम समझ रहा हूं ना जो इसकी ड्यूटी है वो चलो ठीक है बच्चा ठीक है बेरी गुड तो जो भी किसी भी लड़की का नाम लेके कमेंट करे तुम बलाक करो और एक काम और करो जो भी गल्स हैं वो लोग पढ़ाई पर सिर्फ ध्यान दे भाल तू इन लोग के चकर में न पढ़ो इन लोग को जिन्दगी में कुछ करना है नहीं इनकी जिन्दगी वैसे भी खतम है तो इन लोग को यही करना है इनको ना पढ़ना है ना किसी को पढ़ने देना है तो तुम कमेंट के पीछे ना पढ़ो comment में कोई मतलब होने वाला है नहीं इनको जो करने, करने दो इनके पीछे time based नहां करो चलो फाल तो comment नहीं करना नहीं तो दो मिनट के अंदर बारी नहीं आएगी दुबारा ठीक है इसलिए फाल तो comment नहीं दो मिनट में एक एक comment आएगा चलो यह हो गया अब इसका second part पर आजाओ बटा second part पर आजाओ second part पर आजाओ यहां पर देखो क्या कह रहा है second part क्या है भाई लिखो यार question तो बहुत सारा है तुम लोग पढ़ना चाहता नहीं एक को मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ मेरा मन करा तुम लोगो लतिया लतिया अग मार्क भागा दूं सही जो कमेंट कर रहा है फाल तुका लिखो पी आफ एक्स इक्वल तू एक्स काई स्कॉर ऐसे ही लड़के होते हैं जो आफ लाइन में आते हैं उनको बहुत बलभय मारा जाता इसी लिए फिर वो जाते हैं अगले दिन गारजीयन को लेके आते हैं गुरु जी हमें तो बिना मतलब दुन दिये हम तो बहुत सुन्दर लड़के हैं बहुत सीधे साधे हैं कलास में भी वही करते हैं आके पाचीत करेंगे खुषर फुषर करेंगे तो हाथ पैर बटोर दिया जाता है तो फिर घर वालों को बुलाग लेके आते हैं जैक भाई ये तो मार रहे हैं ये तो दुश्मनी है हमारी उन से चलो ठीक है इसका जो factor है वो किता दिया है देखो बेटा इसका जो factor दिया है याञ्स माइनस वन सब का वही दिया है अलग- अलग नहीं है ठीक है बहुत अच्छे देखो कोई फाल तूकमेंट नहीं करे क्योंकि दो मिनिट के अंदर तुम कमेंट दुबारा नहीं कर पाओगे इसलिए फाल तो नहीं करना मतलब की बात पूछो के हम से हम बताएंगे इसलिए फाल तो कुछ मत लिखो क्योंकि तुम एक बार लिख दिये तो दो मिनिट के अंदर दुबारा नहीं कर पाओगे फिर दो मिनिट में एक के बात कह सकते हो चलो तो बिटा इसमें कह रहा है कि यक्स माइनस उण इसका क्या है ये गुड़नखंड है तो हमें के कमान निकालना है जो अभी अभी मैंने लिखा था तो उसी को फिर से लिखोगे जो अभी अभी मैंने लिखा था क्या लिखा था निचली खलो में लिखूंगा नहीं यदि एक्स माइनस वन यदि एक्स माइनस वन दिये गए बहुपद दिये गए बहुपद 2x square plus kx plus under root 2 का एक गुड़नखंड है एक गुड़नखंड है तो x equal 1 रखने पर 0 होगा x equal 1 रखने पर 0 होगा इतना लिखने के बाद क्या करोगे बैटा इतना लिखने के बाद फटा फट इसमें लाके मान रख लोगे अब मैं लिखूंगा नहीं क्योंकि मैं एक बार लिख के बता दिया हूँ जैसे पहले में बताया हूँ ऐसे तुम सब में कर लोगे तो बैटा यहाँ पर 1 रखोगे हर जगा 1 रखोगे ये k into 1 ये under root 2 इसमें plus है भाईया ये चिन भी लगाओ ना ये तो फाइनल में क्या होगा जब इसको मान हम रख देंगे तो ये जीरो के बराबर आ जाएगा क्यों हो जाएगा क्योंकि हमने सेसफल परमिये में यही पढ़ा है पढ़े हो ना सेसफल परमिये में पढ़े हो फागफल परमिये में हो स्वारी गुडनखंड परमिय में भी पढ़े हो बाकी बच्छपन में वैसे भी पढ़ते आयो ना जब यह मान रखो गे बिटा तो यह क्या हो जाएगा जीरो के बराबर हो जाएगा कि यह जीरो हो जाएगा. से इसे बहीं कर सकते हो, एक उत्तर यह भी हो सकता है, एक उत्तर तुम यह भी लिख सकते हो, अगर इसमें मायनस से क्या करो? भाई सब माइनस हो जाएगा? कि इसमें कोई पलस का चिन नहीं था कहीं? नहीं था ठीक है इसका एक उत्तर ये भी हो सकता है अगर तुम माइनस वन इसमें से कामन ले लो तो माइनस वन अगर तुम कामन ले लो तो ये 2 प्लस अंडरूट 2 भी हो सकता है तो इसमें से 2 नो हो सकता है देखो अंसर अंसर में क्या दिया है कि कमानी निकालना है ना ठीक है ओके अनिमेज तुमें कि दर्द हो ajudarा पढ़ लो जब स्क्रिंशाट ले लो हो गया गए ठीक है तो तुम इसको भी कर सकते हो इसको भी कर सकते हो यह तुम इने अलग से बनाया इस्ट्रा बाकी ऊपर वाला ही छोड़ देना ठीक है कोई दिक्खत नहीं है ऊपर वाला ही छोड़ देना सबसे आसान रहेगा फाल तु काम नहीं करना पड़ेगा कामन का मतलब क्या होता बेटा बेसिक वाला पढ़ो उसके लिए बेसिक पढ़ोगे तब पता चलेगा तुमें बेसिक पढ़ोगे नहीं कभी तुम कभी पढ़ते हैं नहीं बेसिक की बात छोड़ो जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे हैं तड़ फड़ा रहे न वो चैनल को तुरं सब्सक्राइब कर ले पर चल्ब विए रात का साथ वजए वाला जो ताइम है इसमें बावन पर्शंट लोगों ने कहा है कि वो नहीं देख पाते हैं इसक्रीन साथ ले लो हो गया मैं हटता हूं सामने से नीचे वाला इसको मिटा दो आपके भुकों में यहां तक नहीं करेंगे कोई यहीं तक छोड़ देंगे यहीं तक हो गया थिक है चलो आठ बज़ गया का तो कलास को बंद कर दिया जाया बढ़ाया जाया क्या कह रह emphasizing आठ तो बज गया बंद कर जाया उत पढ़ाया जाया भी और पढ़ोगे बोला बताओ इसलिए तो पांच मिनट का होल्ड कराऊं न तुम्हें इसलिए कराऊं दूसरे लिए थोड़े सभी स्क्रीन साट ले लिए आगे बढ़ें नब्या गुपता और पढ़ाया जाया भी और पढ़ाया जाया ना वन मौर चलो तो बिटा थार्ड के जो तीन पार्ट थे नहीं दो पार्ट अभी हुए न इसमें दो पार्ट अभी और है अब इनको तुम खुद से करोगे मैं नहीं बताऊंगा तुम लोग कुछ कर नहीं रहें अपने से मैं बेवकूप थोड़ी हूँ एक एक कुश्चन करवा दूं सब छपवा दूं तुम कुछ ना करो और आड़ बजे कुछ था क्या कि नोव बजे है ना बहुँ ज्यादा देर पढ़ाना भी कोई मतलब नहीं है तो वेटा देखो होमवार्क है आज के लिए होम उर्क है कि हम ओम ओर लिख लो मैं बता रहा हूं तरीका समझो है तुम सभी ओमउर्क लिखो पहले होम वर्क क्या है इक्सर साइज 2.4 कुश्चन नंबर फ़र्स्ट इकंड और थार्ड आल पार्ट इसको करोगे तब ही हल करोगे मैं होम वर्क एक दिन चेक करूंगा सब्ता हमें मंगवाऊंगा वाट्सप नंबर दूंगा अलग से अपना परफिनल नंबर ठीक है यह होम वर्क एक दिन में नहीं चेक करूंगा Jupiter दे रहूँ तुम्हें कल नहीं करूंगा मैं हर दिन होम वर्क दूंगा सटशेंड या संडे में किसी दिन टाइम करूंगा उस दिन मैं और आपको लाइब में नंबर दूंगा अपना अलग से उसने चेक करूंगा एक एक बच्चा का जो homework नहीं करेगा उसे class में बिल्कुल entry नहीं मिलेगी block कर दिये जाएगा ठीक है यह homework करना बेटा जिससे की अच्छे से हाए समझ में और आगे बढ़ पाओ ठीक है समझ रहो ना तो आज का जो session है वो यहीं class से उन्हें मिल सकें YouTube पे सब कुछ बिल्कुल free होगा अगर आप class को like करेंगे daily और share करेंगे ठीक है बच्चा subscribe एक के दिन होता बाबू subscribe रोज रोज नहीं होता है लेकिन class like रोज होती है share भी रोज होती है ठीक है हाँ तो class बंद करने के पहले एक बात है हाँ पर सुन लो जो बच्चे पीछे की class नहीं देख पाए हैं बेटा वो समझे हैं आपर आप सभी टेली गराम जानते हो हां spelling देख लो टेली गराम पर जाके PBR study का चैनल जॉइन कर लो इस पेलिंग यहां समझ रहे हो ना और जैसे ही जोईन करोगे आज तक की जितनी भी class चली है इस टेली गराम चैनल पर तुमें सब मिल जाएगी सारी इकठा सारी कलास इकठा मिल जाएगी बाबू ठीक है और अगर तुम यह नहीं जानते कि टेली गराम क्या है कैसे जोईन करें कुछ नहीं जानते हो यूटूब पर सर्च करना जानते हो ना जहां तुम बोल के सर्च करते हो वहाँ पर एक बार सर्च करना टेली गराम PVR study यह दोनों वर्ड बोलना या फिर PVR Study Telegram तुमें सबसे उपर दो वीडियो मिल जाएंगे उन वीडियो में से जो सबसे उपर रहेगा उसको देख ले न उस वीडियो में सब बताया गया है टेली गराम क्या है, कैसे जोईन करते हैं कलास कैसे मिलती है, सब बताया गया है ठीक है बिटा, इसको कर ले न फिर आज का सेशन नहीं पर बंद करेंगे आप लोग यह बताओ कौन-कौन कहां से जुड़ा है कौन-कौन कहां से जुड़ा है जैसे कलास परियाग राज उत्तर परदेश से होती है तो आप लोग कहां से हैं बोलो तो क्लास परियाग राज उत्तर परदेश से होती है आप लोग कहां से हैं एक बार बताओ तो थोड़ा दो मिनिट देखता हूं बड़ा मज़ा आता है क्या सेबन पी-म क्लास का टाइम ठीक है आप लोग क्या कहते हो साइंस का क्लास सुबह साथ बज़े देखना जरूर सभी ठीक है साइंस का क्लास सुबह साथ बज़े जरूर देखना बिटा ठीक है न बिनोध मिव जी कह रहे है इतना मेहनत करते हैं मैं प्रेयर करूँगा आपको परिवार अच्छा रहे आप इसी तरह पढ़ाते रहें अपने भविस से में बड़े से बड़ा टीचर बनिये बिनोच जी दिल की गहराईयों से आपका सुक्रिया आप ही लोगों के प्यार से तो हमें हाँ पे खड़े हैं पाकी कहा इस दुनिया में कौन किसका होता है तो भाई बिहार से जुड़े हुए हैं हमारे साथ बहुत सारे बिहारी हैं जिन में से लॉकुस कुमार एक है हाजीपूर से हैं बंटी यह भी बिहार से ही हैं सहारनपूर यूपी से आरेन तिवारी हैं वहीं BLP, म्युजिक राज़स्थान के भिलवाडा जिले से हैं मधपूरा से जितेंधी जुड़े हुए हैं वही रीसुतिवारी, रीवा के मद्धिपरदेश से जुड़ी हैं मनुज कुमार, बक्सर विहार से जुड़े हैं एके जूंड बोल रहे हैं सिदार्थ अगरवाल उत्राखंड के कोटवार से हैं सिदार्थ नगर से रोहित हैं और संकेज जी बिहार के भागलपुर से हैं हीना साउच अचतिस गड़ से हैं ललितपूर के उत्तर परदेश ललितपूर से अंकुल परजापती हैं नाब्या यूपी कानपुर से हैं मेरा वारामंकी उत्तर पर्देश रह controversy को भी तक अबन नी कर रहा मैं कर देता हूं इसे चलो , गीता मुर।या यूपी आजमगर से हैं और देव माल भीह भॉपाल मध्र परदेश से हैं जै महाकाल यूपी जयानपूर से हैं अमिद जी भाई नरेस ये भगवान पूर से हैं पता नहीं कहां से हैं कुनाल यादव उत्तर पर्देश जौन पूर से हैं देखो बेटा मैंने एक पोलिंग किया है उसमें तुम लोग यास या नो बताओ एक ओर्ट करने के लिए स्क्रिन पर आया होगा ना उसमें यास या नो बताओ कोशन पढ़के तोनाली और या या यूपी से हैं अभी से कुमार बिहार के छपरा जिले से हैं या मेलेस लकी यूपी के मैं पुरी से हैं उत्तरपर्देश के संबल से सुनील यादो जी पढ़ रहे हैं कोंडा से सोनु ड्यूड दूबे स्वरी इनों की स्पेलिंग भी गलत है मैं गलत पढ़ भी रहा हूं बेटे तुमारी स्पेलिंग गलत है साही कर लो हां रभी यादो अमेटकर नगर यूपी से हैं पुषकर पांडे बस्ती उत्तरपर्देश से हैं पुषपलता यूपी आजमगड से हैं और बिनोध जी मिर्जापूर से हैं विकास भी मिर्जापूर से हैं पूजा जी यू इनका है पूने मुन्ना कुमार यूपी के आजमगड से हैं सोनु परजापती फैजाबाद मतलब की आयोध्या उत्रपरदेश से हैं हिमानसु भी कानपूर से हैं नरेश राजस्थान से हैं और ठीक है सभी बच्चे जुड़े हैं पूरे सब इंडिया वाले ही हैं हाँ अभी केवाल इंडिया वाले हैं ठीक है अच्छा है तो पूरे भारत देश से बच्चे जुड़े हैं दूर दूर से अच्छा लगता है थोड़ा सा आप लोग थोड़ा और सपोर्ट करिए कलास को सेर करिए आपके जो इस्कूल का गुरूप बना है आपकी जो बच्चों का गेमिंग का गुरूप बनाये हो तुम लोग मुझे पता है कितने खतरनाक हो हर जगा कलास को सेयर कर दिया करो बाबू और रोज कलास को लाइक किया करो देखो अभी आप देख रहे हो भारत देश के साथ आठ राज्जी के बच्चे हैं तो कोशिस यह होनी चाहिए कि आने वाले महिना दो महिना में पूरे आल इंडिया के थोड़ा सा रुखना कर या याँ कि रिखो या इंटermaid थोड़ा सा ठीक्तf होड़ा यह दो आप लोग जाना नहीं ठीक है इंटCR biz आइगा है मेही कि नेट थोड़ा धिस्ट्र वहता है तो चलो ठीक है आज का कलास कह फॉन करों टाइम हो गया कुश कह संब्सक्त्री रॉख थीख है Da कि बहुत बहुत फेंक्यू आप सभी को दिल से धन्यवाद सभी कलास को ज्यादा फियादा सेयर करें और लाइक करें कि आपकी सायन्स कीटला सुबह होगी सात बज़े से बच्चे याद रखना सुबह साथ बज़े से जरूर देखना वाट्स अप यादो जी आप भी जग गए हैं सो करके ठीक है सुबह हो गई है पढ़िए लिखिये है सुबह हो गई है तो चले फिर बंद करा जाए कुछ चाय पानी मिलेगा का आप चलो फिर बहुत बहुत थैंक्यों आप सब इको बंद करते हैं चलो ठीक है